हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत छोटी है, लेकिन इसमें बताई गई जो जानकारी है वो काफ़ी बड़ी है। अगर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेते हैं तो घर में जो हमारी साढ़े चार इंची की दीवार देते हैं, उस पर जो बीम डालते हैं उसके बारे में आप पूरा कंप्लीट डिटेल जान चुके होंगे। सो एंड तक जरूर बने रहना। यहाँ मैं सबसे पहले बताने वाला हूँ, जैसे कि मेरे से काफ़ी लोगों ने पूछा है कि सर हम साढ़े चार इंची दीवार पर लिंटल बीम कैसे दें। तो लिंटल बीम होता क्या है, देखिए जो हमारे दरवाजे होते हैं या हमारी विंडो होती है उनकी चौखट के ऊपर जो बीम दिया जाता है वही हमारा लिंटल बीम होता है। अब यहाँ साढ़े चार इंची की वॉल में हमें ध्यान ये रखना पड़ जाता है कि हमें बीम बहुत प्रॉपर तरीके से देना चाहिए। जैसे यहाँ जो देख रहे हैं बहुत से लोग क्या करते हैं कि देखिए यहाँ पे जो चौखट दी है और चौखट के जो हमारा लेबल रहा है उसी के ऊपर ये सरिया रखा गया है। तो ये तरीका यहाँ पे एक चीज़ तो ठीक है, लेकिन अक्सर कुछ लोग क्या करते हैं यहाँ पे गलती क्या करते हैं कि वो डोर फ्रेम देते हैं, उसके ऊपर एक ईंट की लेयर चढ़ाते हैं, फिर उसके बाद बीम कास्ट करते हैं, जैसे कि आप ये देख रहे हैं फोटो में, जो कि बिल्कुल गलत है। तो वो चीज़ का तो ध्यान रखना है पहली चीज़। दूसरी चीज़ देखिए, साढ़े चार इंची की दीवार में जब भी कभी आप बीम देंगे तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, जिस हिसाब से यहाँ पे स्टीरअप दिए हुए हैं, स्टीरअप की मैं मानूंगा यहाँ पे थोड़ी सी जो स्पेसिंग रखी गई है वो थोड़ी ज़्यादा रख दी है, यानी कि एक से एक दू, दूसरे की जो छल्ले की दूरी है वो थोड़ी ज़्यादा है, तो उसको आपको कम रखना है। यहाँ करीब मैं समझता हूँ दस से दस इंची रखा है, दस से ग्यारह, लेकिन आपको छः से आठ इंची ही रखना है, इससे ज़्यादा नहीं करनी है। अगर मैं यहाँ बात करूँ कि कितनी मोटी की सर, मोटी मोटाई की सरिया आपको इस्तेमाल करनी है, तो मैं यहाँ रिकमेंड करूँगा कि दस एम एम, कम से कम दस एम एम इस्तेमाल करिए, आपको आठ एम एम नहीं करना है। तो अब यहाँ पे एक चीज़ जो देखी गई है, रिंग बनाते समय थोड़े जो हुक हैं वो थोड़े अंदर बैंड करने थे, पर इन्होंने 90 डिग्री पे ही बैंड किए हैं। अब होता क्या है देखिए कि एक तो छोटा रिंग है, बनाते समय थोड़ा सा इशू हो सकता है, बट आपको ये ध्यान रखना ही रखना है। साढ़े चार इंची दीवार पे आपको जो बीम है वो पूरी पूरी बीम दीवार पे घुमाना है। नौ इंची की दीवार पे कभी भी आप लिंटल बीम डालेंगे तो पूरा बीम घुमाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं बारह फीट दीवार की लंबाई है तो बारह फीट पे ही ये बीम रखा गया है। अब यहाँ पे मैं बात बताऊंगा आपको कि इसकी मोटाई कितनी रखनी है। देखिए मोटाई रखते समय बहुत लोग गलतियाँ करते हैं। वो क्या करते हैं कि बस मामूली दो सरिया रख दी उन्होंने, फिर उसके ऊपर कंक्रीट कास्ट कर दी, जैसे कि आप फोटो में देख रहे हैं। इस बीम की मोटाई को आप देखेंगे तो करीब मैं समझता हूँ दो से तीन इंची ही रखा गया है, लेकिन आपको पाँच इंची मोटाई रखनी है। हमारे बीम को या दीवार को सपोर्ट करने के लिए बीम की कम से कम पाँच इंची आप मोटाई रखिए और उसमें एक इंची नीचे कवर आ जाएगा और एक इंची ऊपर आ जाएगा, और जो हमारे जो स्टील है उसकी तीन इंची की मोटाई हो जाएगी। इसलिए पूरा पाँच इंची कवर करना पड़ेगा। ये चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ता है। कंक्रीट का रेशियो आपको बहुत अच्छे से बनाना है, एम फिफ्टी बना लीजिए या एम ट्वेंटी बना लीजिए, दोनों ही ठीक है रेशियो अगर देखा जाए तो। और ये मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला था कि साढ़े चार इंची की दीवार में आपको ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ती है। वीडियो छोड़ो लाइक कर देना, और इसी तरह की हमने चैनल पर वीडियो डाली है काफ़ी ज़्यादा जो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे घर बनाने के लिए, तो उनको भी जाके जरूर देख लेना। Thank you for watching video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो।